नमस्कार, पॉलिटेक्निक लिब्रे लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। आज हम बड़ी महत्वपूर्ण बात करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, पॉलिटेक्निक की तीन कैटेगरी होती हैं। एक तो सरकारी पॉलिटेक्निक, जिनको गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कहते हैं, दूसरे होते हैं एडेड पॉलिटेक्निक, हिंदी में जिनको कहते हैं अनुदानित पॉलिटेक्निक, और तीसरे होते हैं निजी पॉलिटेक्निक, या जिनको प्राइवेट पॉलिटेक्निक हम कहते हैं। तो बहुत सारे छात्र छात्राएं अक्सर प्रश्न पूछते रहते हैं, जिसकी जैसी मेरिट आती है या ज़रूरत के हिसाब से कोई दूर नहीं जाना चाहता है, कोई सरकारी लेता है, कोई अनुदानित लेता है, कोई प्राइवेट लेता है, लेकिन ज़्यादातर के मन में ये सोच रहती है कि हमको गवर्नमेंट मिले, लेकिन कई बार ब्रांच अच्छी ना मिल पाने के कारण या सुविधा या दूर की वजह से कई बार प्राइवेट भी छात्र छात्राएँ चयनित होते हैं। तो उनके मन में कई बार प्रश्न आता है कि सर यदि हम प्राइवेट पॉलिटेक्निक से डिप्लोमा कर चुके हैं, कर रहे हैं, या फिर हमको प्रवेश लेना है या किसी जानने वाले को लेना है, तो क्या हमको जॉब पर इसका कोई प्रभाव पड़ता है, नौकरी पर जब डिप्लोमा आप कर लेंगे? तो मैं इस संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ। एक चीज़ देखिए, हमेशा याद रखिए कि जो चाहे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक हो, चाहे एडेड हो, चाहे वो प्राइवेट पॉलिटेक्निक हो, जो डिप्लोमा प्रदान करने का काम है वो bteup यानी board of technical education Uttar Pradesh है, उसके द्वारा किया जाता है। यानी जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा और जो मार्कशीट मिलेगी वो आपको बोर्ड देगा। तो निश्चित तौर पर जब bteup आपको सर्टिफिकेट और आपको मार्कशीट दे रहा है तो सभी के लिए, चाहे प्राइवेट से किया हो, चाहे गवर्नमेंट से या एडेड से, सभी के लिए समान है। आप गवर्नमेंट में या कहीं भी आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको पूरी समान रूप से आपको स्वीकार किया जाएगा, वो उसमें किसी तरीके का कोई संशय या ए, कोई सोचने की बात नहीं है। दूसरा लेकिन जो महत्वपूर्ण बिंदु है, प्रैक्टिकली यदि हम देखें, जैसे जितनी भी जैसे अप्रेंटिस जॉब निकलती हैं या जो प्राइवेट कंपनीज हैं, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, वो जब जॉब निकालती हैं तो ये मैंने ट्रेंड देखा है और मैं लगातार जैसे एडवर्टीजमेंट देखता हूँ, विज्ञापन लगातार निकलते हैं, या फिर हमारे यहाँ भी जैसे कंपनीज आती हैं, इंडस्ट्री वाले विजिट करते हैं, तो उनकी जो चॉइस होती है वो या तो कहते हैं कि हम भाई गवर्नमेंट से जो पास आउट छात्र छात्राएँ हैं उनको लेंगे, या गवर्नमेंट एडेड से जो पास आउट छात्र छात्राएँ हैं हम उनको चयनित करेंगे। अब मैं उदाहरण के लिए मैं आपको कुछ दो एग्जाम्पल आज मैं दूंगा। एग्जाम्पल हजारों हैं, मैंने बताया कि लगातार चूंकि हम तो डेली देखते हैं तो हमको पता रहता है, तो ये उनका अपना सोच है, वो क्यों सोचते हैं इस बारे में मैं ज़्यादा बता नहीं पाऊंगा। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो जैसे भिलाई इस्पात संयंत्र में ग्रेजुएट का मतलब बीटेक के लिए और टेक्नीशियन अप्रेंटिस का मतलब डिप्लोमा पास आउट के लिए ये वैकेंसी निकली है। तो उसमें आप देखिए कि जैसे संलग्नता यानी सिलेक्शन के लिए जो वरीयता इन्होंने दी है वो शासकीय संस्थान के उम्मीदवारों को पहली वरीयता मिलेगी और दूसरी मिलेगी अशासकीय संस्थान के उम्मीदवार को। यानी जो पहला जो चॉइस ऑफ प्रेफरेंस है, अगर दो लड़के आए हैं, एक प्राइवेट का है एक सरकारी का, तो जो सरकारी पॉलिटेक्निक का जो छात्र या छात्रा होगा उसको प्रेफरेंस वो पहले देंगे। फिर अगर सीट बचती है कोई सरकारी का नहीं मिलेगा, तब प्राइवेट के या शासकीय संस्थान के छात्र को स्वीकार किया जाएगा। तो ये मैंने आपसे बताया मोटा मोटा। और भी ऐसे बहुत सारी जगहें मैंने देखे हैं, लगातार अगर आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे विज्ञापन को तो उसमें आपको समझ आ जाएगा।
ये प्राइवेट की एक बात कर रहे हैं, जैसे सुब्रोस में अभी 500 वैकेंसी निकली थी अप्रेंटिस के लिए, तो इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और भी इलेक्ट्रिकल वगैरह कई सारी फील्ड थी। उसमें अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ देखिए, और कई बार वो चूँकि हमारे यहाँ आते भी हैं सिलेक्शन के लिए, दूसरे पास की संस्थाओं में भी जाते हैं, तो वो लगातार ये कहते हैं कि हम सिर्फ गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक या फिर गवर्नमेंट एडेड जो पॉलिटेक्निक है उन्हीं के पास आउट छात्र छात्राओं को कंसीडर करेंगे, प्राइवेट के छात्र छात्राओं को हम कंसीडर नहीं करेंगे। जैसा इसमें क्लियर लिखा है एडवर्टीजमेंट में, ये मैंने नेट्स पोर्टल से डाउनलोड किया है, तो इसमें लिखा है please note that male candidates of only government polytechnic और government aided polytechnic pass out students are eligible for this drive, placement drive. तो ये निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं यदि आप गवर्नमेंट से पढ़े हैं, पढ़ रहे हैं या पास आउट हैं, या फिर आप गवर्नमेंट एडिट से पढ़े हैं या पास आउट हैं या इच्छुक हैं, तो उसका प्रभाव निश्चित तौर पर पड़ता है। जब आप किसी भी इंडस्ट्री में जॉब के लिए जाएंगे या प्लेसमेंट के लिए कंपनीज आती हैं, तो वो हमेशा प्रेफरेंस किसको देती हैं, गवर्नमेंट से पढ़े छात्र छात्राओं को या फिर गवर्नमेंट एडिट पॉलिटेक्निक से पढ़े छात्र छात्राओं को। तो ये माइंड में ज़रूर याद रखिएगा और इसको उसी हिसाब से डिसीजन लीजिए और उसी हिसाब से दूसरों को ज़रूर बताइए। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के लिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। ज़रूरतमंद या पॉलिटेक्निक से जुड़े हुए जो छात्र छात्राएं हैं या प्रवेश लेने के इच्छुक छात्र छात्राएं हैं, उन तक भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप पहुंचाइए ताकि उनको भी ये चीज़ समझ में आ सके और पता चल सके। इसी तरह की और उपयोगी वीडियो देखने के लिए फिर चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट टाइम फिर आपसे मिलता हूँ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. आपका दिन शुभ हो।